कि हम सब को जितने भेने हैं भाई हैं आपकी तवस्त से मुझे सुन रहे हम लोग को सब को दुआएं करनी चाहिए बात्ग पाक इसे जो भी पाकिस्तान प olmaz की तरफ से जो पुद्रत है अपाक सब को महठोरा हुए अई दो कि जितने विमार हुएं लोग उनको शफ्वार दें है और bougénergie युझा जटने लोग इस दुनिया से गहें अल्लापाक उनकी मखफिरत करे शहीद हुए जाहरे जो इस तरह से जाते हैं लोग वो शहीद होते हैं और उनके लवाइकीन को अल्लाप सबर अता करे और अब मैं बात करूंगी पीटी आई की, पीटी आई हमेशा पाकिस्तान की कीसी भी कौने में कहीं पे भी कोई भी मसला दर्पेश आए, चाहे वो जमीनी आफ़त हो, आस्मानी आफ़त मुसीबत किसी तरह की भी कोई भी मसला हो, पीटी आई हमारे काईद ने हमें ये सिकाय है कि आप जाएं और उनकी हिल्लप करें हम खावतीन हैं आपने देखा किसी भी कैम पर कि चाहे वो जमात इस्लामी हो चाहे वो पीपस पार्टी हो चाहे वो टी एल पी हो किसी कैम पर कोई खावतीन नहीं हैं हम लोगों का जजबा है अपने मुसलमान बेन भाईों के लिए अपने पाकिस्तानी बेन भाईों के लिए के हम अपने बचे छोड़ के और इस वागत इस चोप पे चोराए पे बैठे हुए और उन लोगों के लिए मदद मांग रहे हैं तो जो सुन रहा है आपके तवस्त से वो भी बढ़ चड़के हिस्सा लें और इस कारेखेर में अपना हिस्सा डालें और बाकी पी टी आई ने हमेशा पी टी आई ने हमेशा इस मुलक में जब भी कोई आफ़त मुसीबत आई है उसका साथ दिया है चाहे वो 2010 का सहलाव हो चाहे वो 2005 का जलजला हो हमारे जो भाई हैं पी टी आई के वरकर्स जो हैं जो वालंटियर हैं चाहे वो आदमी हों चाहे वो औरते हों चाहे वो बच्चे हों चाहे वो बच्ची हों दिन रात इस काम में लगे हैं और अल्लापाक हम सब को महफूज रखे इन चीजों से और अल्लापाक हमें उन लोगों के लिए अग्जरीया बनाया है और अल्लापाक हमारे ये कुबूल फर्माएं पी टी आई पे लोगों को भरोसा है सारी जमाते एक साथ हैं पूरा टोला पी डी एम हो चाहे वो टी एल पी हो चाहे वो दूसरी जमाते इसलामी है वो सारी एक होके भी पी टी आई का शाना बशाना नहीं चल सकती हैं ये मेरे खान को अल्लापाक है और ये खान पे भरोसा है लोगों का और यहां हमारे कैम पे भी बहुत सारे लोग आते हैं वो कहते हम जंडा देख के आए हैं और हमें पता है कि यह मुस्ताइकीन तक यह समान पहुंचेगा कराची पाकिस्तान के आवाम को अगर सेलाब के हावाले से कहेंगे तो मैं यही कहुँई कि जो बहन भाई इस वक्त मुझे सुन रहे हैं उनलोगों को मैं यह कहुँई कि जरूरी नहीं है कि आप यहां हजारों डालें आपको अल्ला ने जितनी हैसियत दिये अगर अल्ला ने आपको हजारों की हैसियत दिये तो आप हजारों डाले नहीं तो अल्ला ने अगर आपको कम की हैसियत दिये तो आप कम डाले आएं और इस मुश्किल वक्त में अपने भेन भायों का साथ दें इस वो में हमारे इमदाथ की अमारे सपोर्ट की उनको जरूरत है आए और अनकी सपोर्ट करें वो पाकिस्तानी बच्चे हैं वो हमारे मुल्क का मस्तक्बिल है वो बच्चे वो भेने, वो माये, वो हमारे बुजर्ग तो आएं और उनका साथ दें और एक मरतबा पाकिस्तान जिन्दाबाद, PTI जिन्दाबाद